इस वीडियो को मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं बनाओंगा लेकिन मैं आज बना दिया हूँ क्योंकि जिन्दगी कुछ ऐसी ही होती है जो हम सोचते हैं वो हम नहीं कर पाते हैं और जो हम कर पाते हैं वो हम कभी सोचते नहीं और जो हम आप तो समझ ही गए मैं कहना क्या चात यह ज़रूर नहीं है मेरे कभी वच्चे हुए नहीं तो मुझे उन में कोई एक्सपीरियंस जादा है ने की वच्चों कैसे सिखाते कैसे पढ़ाते और कैसे उनको दिखाते है तो यह चोटी सी बड़ी वाशिंग मशीन जिसमें सारी चीजे वाशिंग मशीन जैसी ही है अग वोसिकल कुछ अलग-अलग हाई-टेक वाशिंग मशीन आ चुके हैं जो की एक ही द्ध्राययर, बतलब एक ही जगए पे द्राययर भी होता है और वाशर भी होता है और जो इसको कहते हैं वो सब तो देखेए पहले जमाने में washing machines कुछ ऐसे आती थी, आजके जमाने में भी ऐसी कुछ washing machines बची है, तो यह है dryer जिसको ऐसे निकाल सकते हैं फिलल इस चोटी washing machine में लेकिन अगर आपके घर में असली वाली washing machine है तो इस dryer को निकालने की कोशिश ना करे, क्योंकि वो तूर तो है नहीं मेरा दोस्त लेकर आगया बोलता है कि इसका आपको रिवीव करते तो मैंने बोला कि ठीक है बाबा तो यह जो प्लग है वो आक्चुली छोटा सा प्लग है इसमें शायद से कोई लगेगा नहीं या पिर अगर इसी मशीन को अगर आपको अक्चुल में चलाना है तो आपको प्लग उसके हिसाब से लगाना पड़ेगा बड़ यह तो नकली मशीन है लेकिन मैं आपको असली मशीन के तरह एक रिवीव करके दिखा रहा हूँ क्योंकि मेरा भी प्राक्टिस हो रहा है और आपको यह वीडियो देखने पसंद है लेकिन मुझे नहीं लगता यह वीडियो बहुत ही कम लोग देखने वाले हैं क्योंकि आजकल बड़ा क्रीजी पे कोई आ ही नहीं रहा है मैं धड़ा धड़ हर दूसरे दिन वीडियो डाल रहा हूँ लेकिन कोई मेरे वीडियो देख नहीं रहा है 5, 10, 15, 20 दिन में एक सब्सक्राइबर बढ़ रहा है उसी की खुशी जिंदगी में मेरे को है क्योंकि जब धड़ा धड़ सब्सक्राइबर बढ़ने लग जाएंगे तो धड़ा धड़ बढ़ने लग जाएंगे ये मुझे पता है तो मैं आपको दिखाता हूँ कि ये जो छोटे छोटे बच्चों के लिए ये जो वाशिंग म पसंद है और इस पाइप में हैर वह चीज है जो कि एक अक्च्वल पाइप में होनी चाहिए और यह वैसे ही मुड़ता है इसका टेक्च्चर भी वैसे ही है जैसे असली वाशिंग मशीन के फाइप का होता है तो जिसने भी ये मशीन बनाई है चोटी वाली बहुत ही खुश हो जाईए और ये वॉषिंग मशीन अगर आपको खरीदनी है तो आप खरीट सकते हो वरना आप नहीं भी खरीद सकते हो क्योंकि यार ये वॉषिंग मशीन खरीदने का कोई फाइदा मुझे तो नहीं लग रहा है लेकिन अगर आपके चोटे बच्चे रो रहे हैं इस वाशिंग मशीन के लिए तो फिर उसे यह वाशिंग मशीन तो हमें देनी ही पड़ेगी या फिर आप वो पिगी बैंग को उसको दे सकते हो जो मैंने पिछ अचले वीडियो या फिर अगले वीडियो या कोई तो वीडियो में बनाया है तो चलिए धन्यवाद अगर आप आखरी तक मेरा इस वीडियो को सुन्निया देख रहे हैं मुझे नहीं लगता ऐसा कोई कर रहा है लेकिन फिर बाइबाइब अचले वीडियो